दोस्तों, बात जब किसी शुभ घड़ी की हो तो सोना और उससे बने उपहार एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। भारत देश में सोने से बने उपहारों और आभूषणों का आदान प्रदान अत्यंत शुभ माना जाता है। तो आइए इस अमूल्य धातु के बारे में कुछ बातें भी जान लेते हैं। gold शब्द की उत्पत्ति एक पुराने इंग्लिश वर्ड जियोलू से हुई है, जिसका अर्थ है पीला। अब तक तकरीबन एक लाख इकसठ हज़ार टन सोने का खनन किया जा चुका है। सोना धरती से सभी सात महाद्वीपों के नीचे पाया जा सकता है, अर्थात सभी महाद्वीपों में इसका खनन किया जा सकता है। ऐसा माना जाता है कि धरती पर मौजूद लगभग 80 प्रतिशत सोना अभी भी धरती के नीचे ही दफन है। दुनिया के सभी महासागरों में कुल मिलाकर तकरीबन 10 बिलियन टन सोना मौजूद है। सोने का खनन करने के लिए बनाई गई दुनिया की पहली वेंडिंग मशीन का मई 2010 में अनावरण किया गया था। यह अभी अबू धाबी में एक अल्ट्रा लग्जरी होटल में स्थित है। वेंडिंग मशीन को ही 24 कैरेट सोने में कवर किया गया है। रसायन वैज्ञानिकों का मानना है कि वो लोहे जैसी साधारण धातु को भी सोने में परिवर्तित कर सकते हैं। सोने का गलनांक दो डिग्री फारेनहाइट है। हमारी धरती पर बानवे ऐसी दुर्लभ धातु हैं जिनका जन्म प्राकृतिक तौर पर हुआ है और सोने का इस दुर्लभता की श्रेणी में अट्ठावनवां स्थान है। बिल्कुल शुद्ध सोना इतना नरम होता है कि हाथों से ही इसका आकार परिवर्तित किया जा सकता है। सोना बिजली का एक बहुत अच्छा सुचालक है। सोना मानव जाति द्वारा किया जाने वाला सबसे लचीला और आसानी से ग्रहण कर लेने वाला शुद्ध पदार्थ है। मात्र 28 ग्राम सोने को 100 वर्ग फीट की बड़ी सी चादर में आसानी से परिवर्तित किया जा सकता है। अठारह सौ उनहत्तर में दो ऑस्ट्रेलियंस ने अब तक सबसे बड़ा सोने का टुकड़ा धरती के नीचे से खोज निकाला था, जिसका माप 10 फुट 25 25 इंच था और इस टुकड़े को उन्होंने वेलकम स्ट्रेंजर का नाम दिया था। शुद्ध सोना मानव त्वचा को नुकसान नहीं पहुंचाता। सन 1912 तक ओलंपिक खेलों में दिए जाने वाले मेडल शुद्ध सोने के ही होते थे। पूरे विश्व का लगभग सड़सठ प्रतिशत सोना साउथ अफ्रीका से खनन किया जाता है। आज के समय में भारत देश पूरी दुनिया का सबसे बड़ा सोने का उपभोक्ता देश बन चुका है। वैज्ञानिकों का मानना है कि सोने को पृथ्वी के अलावा मंगल, बुध और शुक्र ग्रह पर भी पाया जा सकता है। दक्षिण एशियाई गहने आमतौर पर पश्चिमी गहनों की तुलना में अधिक शुद्ध होते हैं, जिनमें 14 कैरेट के बजाय बारह बाईस कैरेट सोने का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।